चार पी सारी पिटिकोट चार पी सारी पिटिकोट के लिए शरीर का नाप लेना सिलाई से पहले की क्रिया का एक महतपूर्ण हिस्सा है कि बिल्कुल सही नाप लिया जाए ताकि बिल्कुल सही तरह से पोशाक फिट हो इस पार्ट में हम देखेंगे कि चार पी सारी पिटिकोट को सिलने के लिए शरीर का कैसे नाप लेना है इस पार्ट के अंत में आप एक चार पी सारी पिटिकोट बनाने के लिए ज़रूरी शरीर के अलग-अलग नाप को पहचान पाएंगे एक चार पी सारी पेटिकोट के लिए नाप ले पाएंगे एक चार पी सारी पेटिकोट के लिए ज़रूरी हिसाब लगा सकेंगे सबसे पहले हम देखेंगे कि 4P सारी पेटिकोट के वास्ते शरी के नाप लेने के लिए क्या-क्या औजार और चीजें आपको जरुद पड़ेगी आपको चाहिए नापने की टेप पेन और नोटपैड सारे नाप सही तरह से मिले इसलिए हमें नोटपैड में जो सब नाप लेना है उसका एक नापने का चार्ट बनाना चाहिए सारी पेटिकोट के लिए हमें जो नाप चाहिए वह है सारी पेटिकोट की पूरी लंबाई और कमर की चोड़ाई का नाप जो जो नाप लेनी है उनकी सारी लिस्ट नापने के चार्ट में लिखने के बाद हम सारी पेटिकोट के लिए नाप लेना शुरू करेंगे. सबसे पहले हम पेटिकोट की पूरी लंबाई का नाप लेंगे. सारी पिटिकोट की पूरी लंबाई नापने के लिए हमें कमर से नीचे पैर की कोहनी तक नाप लेना चाहिए यहां पूरी लंबाई 40 इंच है फिर हमें कमर की चोड़ाई का नाप चाहिए कमर की चोड़ाई की पूरी नाप लीजिए यहाँ पे कमर की चौढ़ाई की नाप 30 इंच है. अब हमारे पास सारी पेटिकोड बनाने के लिए पूरी नाप चाट में है और हमें कुछ हिसाब करना होगा. हम एक चार पीस सारी पेटिकोड को बनाएंगे, जो की चार पीस के कपड़े, एक कमर की बैंड और एक नाडे से बनी होगी. हम पहले इन चार पीस कपड़े के कमर की चौढ़ाई और नीचे की चौढ़ाई का निश्चय करेंगे. कमर की चौढ़ाई का नाप 30 इंच है हमें इसे 4 में विभाजन करना है ऐसे हर एक पीस की कमर की चौढ़ाई 30 बटा 4 होगी जो की 7.5 इंच है इसके साथ हम 1.5 इंच सीम अलाविंस यानि सीम अंतर जोडेंगे तो कुल मिलाकर कमर की चौढ़ाई 9 इंच हो जाएगी तो इस 4 पीस पेटिकोट की हर पीस की कमर की चौढ़ाई 9 इंच है हर एक हिस्से की नीचे की चौढ़ाई कमर की चौढ़ाई से 2 गुना होगी जो की 18 इंच है अब हम जाचेंगे कि कमर बैंड की लंबाई और चोड़ाई कितना है यह ध्यान में रखते हुए कि हर एक हिस्से की कमर की चोड़ाई 9 इंच है तो पूरी कमर की गोल की लंबाई 36 इंच है ऐसे कमर की बैंड की भी लंबाई 36 इंच होनी चाहिए एक आथे इंच की सीम अलावंस को दोनों तरफ जोडते हुए कमर बैंड की पूरी लंबाई 37 इंच होगी कमर बैंड की चोड़ाई 4 इंच होगी हम आथे इंच की सीम अलावंस दोनों तरफ जोड़ेंगे तो 5 इंच आता है अब हम देखेंगे कि सारी पेटिकोट की नाडे की लंबाई का कैसे हिसाब करें सारी पेटिकोट की नाडे की लंबाई कमर बैंड से 10 इंच जादा होगी ऐसा करने से 37 इंच के साथ 10 इंच और जोड़ेंगे तो पुरी लंबाई 47 इंच होगी हमारी आसानी के लिए हम इसे पच्चास इंच की गोल अंक लेंगे इस पार्ट में हमने सीखा है कि कैसे एक चार पी सारी पेटिकोट के लिए शरी का नाप लेंगे आईए इस पार्ट के समाप्थ होने से पहले हम जरूरी बातों पर एक नजर डालें एक चार पी सारी पेटिकोट के लिए हमें चाहिए सारी पेटिकोट की पूरी लंबाई और कमर की चोड़ाई की नाप हमें चार पीस के हरे की कमर की और नीचे की चोड़ाई का नाप, कमर बैंड की लंबाई एवं चोड़ाई और नाडे की लंबाई का हिसाब लगाना है